So hello traders welcome back to another video. So आज की वीडियो में अगर हम बात करें तो अपने को बैंक NIFTY ने फाइनल क्लोजिंग दी है forty five thousand seven hundred and one की, जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन से ओनली 12 पॉइंट्स बैंक NIFTY ने माइनस में क्लोजिंग दी है। तो अगर हम बात करें तो बैंक NIFTY ने प्लस में क्लोजिंग ही सॉरी ओपनिंग तो प्लस में ही दी थी MARKET ने एंड गैप अप ओपनिंग दी थी, लेकिन MARKET में आज पूरे दिन सेलिंग प्रेशर होने के कारण MARKET ऑलमोस्ट अपनी जो प्लस में था वो सारा ऑल ओवर माइनस में आ चुका था। तो अगर हम ध्यान से देखें तो अपने वन डे टाइम फ्रेम पे अपन ने दो दिन से सेलिंग देख रहे हैं, ठीक है, MARKET में माइनस में क्लोजिंग दे रहा है, ओके। तो अब आज MARKET गैप अप ओपनिंग हुआ था, लेकिन अगेन MARKET में सेलिंग ही कंटिन्यू हुई है। एंड दो दिन से MARKET एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल क्रिएट कर रहा है। एंड अगर हम नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो अपने पास जो ये हैमर कैंडल है लास्ट ट्रेडिंग सेशन का, तो उसके नीचे अपने पास एक गैप भी पेंडिंग है, उसको MARKET फिल करने के लिए जा सकता है। अगर स्ट्रॉन्ग प्राइस एक्शन के साथ में इस कैंडल के नीचे जाता है तो अपने पास काफ़ी अच्छा सपोर्ट सेटअप्स यहाँ पे क्रिएट हो सकते हैं। तो अब अपन चलते अपने फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे, जहाँ पे अपन अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करते हैं एंड जो भी MARKET में लर्निंग होती है अपन उसको कैप्चर करते हैं एंड मैं अपनी जो भी ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करता हूँ वो आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। तो एंड then इसके बाद में अपन MARKET में बात करेंगे कल के ट्रेडिंग सेशन में, नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या अपने लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं एंड कौन से सपोर्ट्स एंड लेवल्स किस तरीके से वर्क कर सकते हैं। तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहना। तो अगर हम आज के MARKET की बात करें तो MARKET होता है समथिंग अराउंड इस जोन पे open, MARKET gap up opening के साथ में MARKET होल्ड करना शुरू कर देता है। देखो मैंने आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बोला था कि MARKET अगर गैप अप ओपनिंग देता है तो वहाँ पे MARKET को होल्ड करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Then उसके बाद MARKET जो भी प्राइस एक्शन क्रिएट करता है अपन उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करते हैं। तो आज के MARKET ने आराम से तीन से चार काफ़ी अच्छे अच्छे सेटअप्स क्रिएट किए हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो MARKET ने काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन क्रिएट किया है, ठीक है। सिंपल प्राइस एक्शन था एंड काफ़ी अच्छे मूव अपने को यहाँ पे देखने को मिले। एज ए ऑप्शन बायर के लिए ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे मूव होते हैं। तो अगर हम बात करें तो MARKET गैप अप ओपनिंग के बाद में MARKET होल्ड करना शुरू कर देता है, ओके। MARKET थोड़ा बहुत बाइंग तो आती है MARKET में, ठीक है। अगर हम यहाँ ध्यान से देखें तो MARKET में जहाँ पे MARKET ने ओपनिंग दी है, ओके, समथिंग अराउंड इस जोन पे MARKET ने ओपनिंग दी है, यहाँ पे होल्ड करने के बाद अगर अपन इस कैंडल्स को देखेंगे तो इनमें काफ़ी अच्छी बाइंग अपने को देखने को मिल रही है। एंड MARKET समथिंग अराउंड इस जोन के अपने जो अपने एक रेजिस्टेंस जोन क्रिएट करके रखा है MARKET उस जोन के समथिंग अराउंड यहाँ पे जाने के बाद ऊपर ब्रेकआउट करने की कोशिश करता है। लेकिन MARKET यहाँ पे देखो, अगर हम ध्यान से देखो, देखो सीधी सी बात है कि MARKET में बाइंग तो आ रही है, अपन इन कैंडल्स को कैप्चर करें एंड इनकी विक्स को रीड करें तो अपने पास यहाँ पे ये दिख रहा है कि MARKET में बाइंग है, लेकिन यहाँ पे कुछ रेड कैंडल्स भी बन रही है, स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल्स बन रही है। एंड तीसरी बात जो काफ़ी लोग ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है, देखो अपन अगर हम वॉल्यूम को भी कैप्चर करें ना तो यहाँ पे देखो MARKET में ये जो रेड ग्रीन कैंडल्स बन रही है अच्छी बात है, लेकिन जो रेड कैंडल्स बन रही है ना जिनमें सेलिंग है उन पर देखो MARKET ये वाली कैंडल्स देखो, ये MARKET में कैंडल्स तो छोटी छोटी क्रिएट की, लेकिन ये देखो वॉल्यूम्स देखो इनके काफ़ी अच्छे, और जो अगर अपन इनको इन कैंडल्स की, देखो इन कैंडल्स में अगर हम ध्यान से देखें, थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है, आपको काफ़ी अच्छी लर्निंग यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। देखो इन कैंडल्स में अपने को काफ़ी अच्छी बाइंग देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम नहीं है। एंड अगर हम इस वॉल्यूम को इस वॉल्यूम से कंपेयर करें तो ये वाले वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपने को देखने को मिल रहे हैं। एंड नीचे की साइड, ऊपर की साइड में ये वाली जो कैंडल्स है दिख छोट रही है, मतलब मार्केट में बायर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, ओके। एंड अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे मार्केट में शो कुछ ही किया रहा किया जा रहा है एंड हो कुछ और ही रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी लोग ट्रैप होते हैं। मैंने आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बोला था कि मार्केट कल के मार्केट में ट्रैप कर सकते हैं, तो अपने को छोटी मोटी चीज़ों का ध्यान रखते हुए ही यहाँ पे अपन ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करते हैं। तो मार्केट यहाँ पे आने के बाद में थोड़ा बहुत वीक हो जाता है। देखो अगेन मार्केट में ये वाली सेलिंग गई एंड अगेन मार्केट वीक होने के बाद वापस वॉल्यूम्स डाउन हो चुके थे। देन यहाँ पे मार्केट में थोड़े बहुत वॉल्यूम्स वापस क्रिएट होते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मार्केट नीचे की साइड में निकलना शुरू करता है, ओके, देन यहाँ पे मार्केट एक दो तीन स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल्स क्रिएट करता है, वो भी रेजिस्टेंस के पास में। एंड यहाँ पे मार्केट थोड़ा बहुत क्या बोलते हैं वीक हो चुका था। तो जैसे ही मार्केट इस कैंडल्स के नीचे निकलता है, ओके, देन यहाँ पे ऊपर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लिखा गया फिफ्टी पॉइंट्स का, नीचे की साइड में अपने पास काफ़ी अच्छा टारगेट हिट हो गया था। वन इस टू टू के अगर हम सिंपल टारगेट लेके चले तो single candle, sorry single candle क्या ए, दो से पाँच मिनट में अपना काफ़ी अच्छा स्टॉप टारगेट हिट हो चुका था। देन यहाँ पे अपने पास सिंगल ट्रेड हो चुकी है, यहाँ पे काफ़ी अच्छा अपने पास प्रॉफिट आ चुका है। देन यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो अपने को क्या करना है, फिर मैं आपको बोलता हूँ कि मार्केट में पेशेंस करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखो अब अब क्या हो चुका है, मार्केट ने जो यहाँ पे सपोर्ट लिया था मॉर्निंग सेशन में, देन उसके नीचे ही मार्केट ने आके क्लोजिंग दी है, ओके। देन यहाँ पे मार्केट अगेन क्या कर रहा है, साइडवेज बिहेव कर रहा है। देन मैंने आपको बता रखा है कि जो मेरा हैमर वाला सेटअप है, ओके, अगर आप कंटिन्यू हो चैनल पे तो आपको बताओ कि जो मैं क्या सेटअप क्रिएट करता हूँ एंड जो अपना हैमर कैंडल के नीचे की ऊपर जो भी अपन ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं वो अपनी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है ना, ऑलमोस्ट सिंगल कैंडल्स में अपने टारगेट हिट हो जाते हैं। हालांकि आज नहीं हुए, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सेटअप अपना ये होता है। तो देखो से next trading sorry next setup अपना यहाँ पे क्रिएट होता है। देखो मार्केट यहाँ पे थोड़ा पॉज लेने के बाद में देखो अपनी मार्केट में सीधी सी बात है कि सेलिंग तो चल रही है, ठीक है। मार्केट अप साइड की तरफ देखें तो अपन यहाँ पे मार्केट वीक था, तो मार्केट में एक्सपेक्टेशन अपनी यही थी कि मार्केट नीचे की साइड में ही ट्रेवल करेगा आज भी। तो यहाँ पे मार्केट जैसे ही इस लेवल को निकालता है, मैं नीचे की साइड के एक ट्रेड एग्जीक्यूट करता हूँ, जो कि मेरा ऑलमोस्ट टारगेट काफ़ी ज़्यादा टाइम बाद में हिट हुआ था, लेकिन मैं यहाँ पे बीच में ही निकल चुका था, ठीक है। तो चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे नॉर्मल ट्रेड अपनी एग्जीक्यूट हुई। देन यहाँ पे मार्केट एक से, देखो same setup result and same setup and again result. तो यहाँ पे भी मार्केट ने same setup and same result यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्रोजेक्शन क्रिएट करने के बाद में ऑलमोस्ट सिंगल कैंडल में ही यहाँ पे मार्केट ने अपना टारगेट हिट कर दिया, लेकिन मैंने यहाँ पे कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं की थी, ठीक है। देन तीसरा अपने ट्रेड आता है यहाँ पे।
समथिंग अराउंड इस जोन पे। यहाँ पे मार्केट ने अगेन अपना वो जो सेटअप है हैमर कैंडल वाला सेटअप है, जैसे ही ब्रेकडाउन करता है अपना entry and then almost target done one is to two का टारगेट अपना ईजी हिट हो चुका था, ठीक हो। तो अपने पास ये वाले ट्रेड्स को एग्जीक्यूट किया अपन ने आज, काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट अच्छा हुआ एंड सेटअप भी एंड प्रोजेक्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छा मार्केट में वर्क कर रहा है। एंड कल मार्केट में है सैटरडे है, लेकिन मार्केट में कल मार्केट ओपन होने वाला है। तो यहाँ पे बी एस सी कुछ टेस्टिंग साइट चलेगी, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे मार्केट अपने को दो सेशंस में ट्रेड होने वाला दिखेगा। तो अगर हम कल के मार्केट की बात करें तो अपने पास कुछ लेवल्स अपन ने मार्क करके रखे हैं एंड सीधी सी बात मार्केट गैप अप ओपनिंग हो सकता है, फ्लैट ओपनिंग हो सकता है एंड गैप डाउन ओपनिंग दे सकता है। तो अपने पास क्या है, सीधी सी बात अपन फॉलो करते हैं प्रेडिक्शन। तो मार्केट में सिचुएशन अपने पास वही रहने वाली है। देखो सबसे अच्छी सिचुएशन तो ये रहने वाली है अपने पास कि अगर हम ध्यान से देखें, थोड़े अपने वो वन आवर टाइम फ्रेम के ऊपर दिखाऊं मैं आपको, तो अपने पास सबसे अच्छी कंडीशन क्या है, जो मैंने गैप फिल करके गैप के ऊपर मार्क कर रखा है, जो as a support zone market इसको यूज़ ले रहा है। देखो मार्केट यहाँ से सपोर्ट किया है एंड देन यहाँ से मार्केट ने अगेन रिवर्सल लिया है एंड आज के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने यहाँ से रिवर्सल लिया है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर हम कल के मार्केट की ही बात करें तो वापस फाइव मिनट पे चलते हैं अपन। तो मार्केट अगर फ्लैट ओपनिंग के साथ में जो अपन ने लेवल्स क्रिएट करके रखे, जो नीचे की साइड में अपने पास गैप पेंडिंग पड़ा है, अगर मार्केट इन लेवल्स के नीचे निकलता है, ठीक है, जो अपने पास अगर हम इसको ऐसे देखें इस तरीके से, तो मार्केट इस लेवल के नीचे निकलता है अच्छे प्रेडिक्शन के साथ में, तो अपने को काफ़ी अच्छा मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट में कल दो ट्रेडिंग सेशन होने वाले हैं, ठीक है। दो ट्रेडिंग सेशन होंगे, वो छोटे छोटे ट्रेडिंग सेशन होंगे, उनमें मार्केट में मार्केट में लोग फटाक से देखो इंट्राडे वाले कोई सेलिंग वगैरह नहीं होगी क्योंकि उनको टाइम चाहिए, ठीक है। तो अपने पास छोटे मोटे मूव्स यहाँ पे कैप्चर करने के लिए मार्केट में लोग आएंगे। तो यहाँ पे मार्केट सपोज दैट इन लेवल्स को निकालता है अच्छे प्रोजेक्शन के साथ में, तो अपने को ये वाला सपोर्ट जोन वर्क करेगा एंड नीचे की साइड में अपने पास काफ़ी क्विक मूवमेंट अपने को देखने को मिल सकता है। एंड थर्ड कंडीशन ये है कि मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है तो वहाँ पे अपन प्रोजेक्शन को फॉलो करेंगे। एंड थर्ड कंडीशन अपने पास ये है कि मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग होता है आज के तरीके से, तो अपने पास वही सीधी सी बात है कि अगर मार्केट ऊपर निकलता है तो वहाँ पे मार्केट को फर्स्ट सिचुएशन ये रहती है कि मार्केट वहाँ पे होल्ड करे, देन अच्छे प्रोजेक्शन के साथ में, अच्छी कैंडल क्लोजिंग के साथ में ही मार्केट ऊपर की साइड स्लो एंड स्टडी जाए। अगर मार्केट सीधा डायरेक्ट भी भाग रहा है तो वहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा वीक रैली होगी। तो अच्छे price action and slow and steady market ऊपर की साइड जाए तो अपन वहाँ पे अपने कॉन्फिडेंस के साथ में एक ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अदरवाइज मार्केट प्राइस एक्शन के साथ नीचे भी आ रहा है एंड ऊपर जाएगा तो भी अपन ट्रेड करेंगे। तो क्वांटिटी को मैनेज करके चलना एंड अच्छा रिस्क मैनेजमेंट रखो and proper projection and patience, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। एंड आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिल एंड चैनल पे नहीं हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching, thank you.